मोदी है ना वो तो बहुत बड़ा सोचता है यह मोदी दूर का सोचता है और इसलिए अब तक जो हुआ है वो तो ट्रेलर है ट्रेलर मुझे तो नए जम्मु कश्मीर की नई और शांदार तस्वीर बनाने के लिए जुट जाना है वो समय दूर नहीं जब जम्मु कश्मीर में भी विदान सभा के चुनाव होंगे जम्मु कश्मीर को वापक राज्ज का दर्जा मिलेगा आप अपने विधायक अपने मंत्रियों से अपने सपने साजा कर सकेंगे हर वर की समस्याओं का तेजी से समाधान होगा यहाँ जो सडकों और रेल का काम चल रहा है वो तेजी से पुरा होगा देश विदे से बड़ी बड़ी कंपनियां बड़ी बड़ी प्रेक्टरियां और ज़्यादा संख्या में आएगी बड़ी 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 मिलेगा और इलेक्शन भी होगा सुप्रीम कोर्ट का तो फैसला है हमारे उपर कौन सा ऐसान कर रहा है ऐसान उनके तरफ से तब होता अगर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले उन्होंने हमें एलेक्शन दिये होते ये तो अब उनकी मजबूरी बन गई है सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि 30 सक्तमबर से पहले जमू कश्मीर में एसेंबली एलेक्शन जो है वो मुकमल किये जाने चाहिए और जहां तक स्टेटूर का सवाल है अभी तक तो वो हमें समझा नहीं पाए कि हमसे वो चीना क्यूं गया चलिए 370 जो है उनके मनशूर में दर्ज था कई सालों से लेकिन जमू कश्मीर को एक रियास्त के मतलब रियास्त से हटाके उसको यूनियन टेरिट्री का दर्जा देना ये कहां का इंसाफ था इस फैसले को तो वो सही माने में सुप्रीम कोर्ट में भी इसको समझा नहीं पाए तो वजीर आजम साहब ने जम्मू में जो तक्रीर की उसमें हमारे साथ को यह ऐसान नहीं किया जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मुझे आद है 1992 में एक ताय आस्त्रा के दौरान यहां जो आपने भव्य स्वागत किया था जो सम्मान किया था एक प्रकार से पुरा ख्षेत्र रोड पर आ गया था और आप भी जानते हैं तब हमारा मिशन कश्मीर के लाल चौक पर तिरंगा फराने का था तब यहां माताओं बहनों ने बहुत आशिरवाद दिया था 2014 में माता वैश्णों देवी के दर्शन करके आया था और इसी मादान पर मैंने आपको गारंटी दी थी कि जम्मू कश्मीर की अनेक वीडियो ने जो कुछ सहा है उसे मुक्ति दिलाऊंगा आज आपके आशिरवाद से मोदी ने भोग गारंटी पूरी कर दी है दसकों बाद ये पहला चुनाव है जबातंगवाद, अलगाववाद, पत्थरबाजी, बंद, हरताल, सीमापार से गोलिबारी ये चुनाव के मुद्दे ही नहीं है तब माता भैष्णो देवी यात्रा हो या मरनाथ यात्रा ये सुरक्षित तरीके से कैसे हो इसको लेकर ही चिंताएं होती थी अगर एक दिन शांती से गया तो अख़बार में बड़ी खबर बन जाती थी आज सीती एक दम बदल गई है आज जम्मू कश्मीर में विकास भी हो रहा है और विश्वास भी बढ़ रहा है इसलिए आज जम्मू और कश्मीर के चप्पे चप्पे में भी एक ही गुन सुनाई दे रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों ये चुनाव सिर्प सांसर चुनने भरका नहीं है बलकि ये देश में एक मजबूत सरकार बनाने का चुनाव है और सरकार जब मजबूत होती है तो जमीन पर चुनोतियों के बीच भी चुनोतियों को चुनोती देते हुए काम करके दिखाती है दिखता है कि नहीं दिखता है दिखता है कि नहीं दिखता है यहाँ जो पुराने लोग है उनको दज साल पहले का मेरा भाषन याद होगा यही मैंने आप से कहा था कि आप मुझ पे भरोसा कीजिए याद है ने मैंने कहा था आप मुझ पे भरोसा कीजिए मैं साट वर्सों की समस्चों का समाधान करके दिखाऊंगा तब मैंने यहाँ माताओ बहनों के सम्मान की गारंटी दी दी गरीब को दो वक्त के खाने की चिंता न करने पड़े इसकी गारंटी दी आज जम्मू कश्मीर के लाखों परिवारों के पास अगले पांच साल तक मुप्त राशन की गारंटी है आज जम्मू कश्मीर के लाखों परिवारों के पास पांच लाख रुपिये के मुप्त इलाज की गारंटी है दस वर्थ पहले तक जम्मू कश्मीर के कितने ही गाउं थे जहां बिजली, पानी और सडक तक नहीं थे आज गाउं गाउं तक बिजली पहुँच चुकी है आज जम्मू कश्मीर के 75 प्रतिसत से ज़्यादा गरों को पाइप से पानी की सुविदा मिल रही है इतना ही नहीं यह डिजिटल का जमाना है डिजिटल कनेक्टिविटी चाहिए मोबाइट टावर दूर सुदूर पहाडों में भी लगाने का बड़ा तेज अभ्यान चलाया है भाईज और भहनो मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी आप याद किजिए कॉंग्रेस की कमजोर सरकारों ने शाहपूर कंडी डेम को कैसे दसकों तक लटकाए रखा जम्मू के किसानों के खेट सूखे थे गाम अंदेरे में थे लेकिन हमारे हक का रावी का पानी पाकिस्तान जा रहा था मोदी ने किसानों को गरंटी दी थी और इसे भी पूरा करके दिखाया है इसे कठुआ और सांबा के हजारों किसानों को फाइदा हुआ है यही नहीं इस डैम से जो बिजली पैदा होगी वो जम्मू कश्मीर के घरों को रोशन करेंगे भाई और बैनों मोदी विक्सीद भारत के लिए विक्सीद जम्मू कश्मीर के निर्मान की गारंटी दे रहा है लेकिन कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी और बागी सारे दाल जम्मू कश्मीर को फिर उन पुराने दिनों की तरफ ले जाना चाहते हैं इन परिवार चलीत पर्टियों ने परिवार के बारही चलने वाली पर्टियों ने जम्मू कश्मीर का जितना नुक्सान किया उतना नुक्सान किसीने नहीं किया है यहां तो पुलिटिकल पार्टिया मतलब of the family, by the family, for the family सत्ता के लिए इन्हों ने जम्मु कश्मीर में तीन सो सत्तर की ऐसी दिवार बना दी थी कि जम्मु कश्मीर के लोग बाहर नहीं जौँख सकते थे और बाहर वाला जम्मु कश्मीर की तरब नहीं जौँख सकता था और ऐसा भ्रम बना के रखा था गब अज उनकी जिन्गी ये 370 है तब ही बचेगी ऐसा जूट चलाया ऐसा जूट चलाया आपके आशिरवाद से मोदी ने 370 की दिवार गिरा दी दिवार गिरा दी तना नहीं उस मलवे को भी जमीन में गाड़ दिया है मैंने मैं चुनावती देता हूँ हिंदुस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी हिम्मत करके आजाए विजेश करके मैं कॉंग्रेस को चुनावती देता हूँ वो गोसना करें वो 370 को वापिश लाएंगे ये बेश उनका मुह तक देखने को तयार नहीं होगा ये कैसे कैसे भ्रह्म भलाते हैं कैसे कैसे लोगों को डरा के रखते हैं ये कहते थे 370 हटी तो आग लग जाएगी जम्मू कश्मीर हमें छोड़के चला जाएगा लेकिन जम्मू कश्मीर के नवजवानों ने इनको आइना दिखा दिया अब देखिए जब यहां उनकी नहीं चली जम्मू कश्मीर के लोग उनकी असलियत को जान गए अब जम्मू कश्मीर में उनके जूठे वादे ब्रह्म की माया जाल नहीं चल पा रही हैं तो ये लोग अब जम्मू कश्मीर के बाहर देश के लोगों के बीच ब्रह्म फैलाने का खेल खेल रहे हैं ये कहते हैं कि 370 के हटने से देश को कोई लाब नहीं हुआ जिस राज्य में जाते हैं वहाँ भी बोलते हैं तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तिन सो सत्तर के हटने से क्या लाब हुआ है वो जम्मू कश्मीर की मेरी बेहन बेटियों को पूछो जो अपने हकों के लिए तरस रही थी ये उनका भाई ये उनका बेटा उन्हाने उदके हक बापिस दिये है जरा कॉंग्रेस के लोगों जरा देश भर के दलीत नेताओं से मैं कहना चाहता हूँ यहां के अमारे दलीत भाई बेहन अमारे वालबी की भाई बेहन देश आजाज हुए तब से परेशानी जेल रहे थे जरा करके उन्हालबी की भाई बेहनों से पूछो गड़ा अबरामर से पूछो कोली से पूछो और पहाड़ी परिवार हो मचैल माता की भूमी में रहने वाले मेरे पड्री साती हो अब हर किसी को सम्विधान में मिले अधिकार मिलने लगे हैं अब हमारे फूछो की भीर माताओं को चिंता नहीं करने पड़ती क्योंकि पत्थर बाजी नहीं होती है इतना ही नहीं गाटी की वो माताएं मुझे आथिरवाद देती हैं उनको चिंता रहती थी कि बेटा अगर दो-चार दिन दिखाई न दे तो उनको लगता था कहीं गलत हाथों में तो नहीं फस गया है आज कश्बीर गाटी की हर माता चेन की निंद सोती हैं क्योंकि अब उनका बच्चा बरबाद होने से बच रहा है साथियों अब स्कूल नहीं जलाए जाते बलकि स्कूल सजाए जाते हैं अब यहां एम्स बन रहे हैं आई आई टी बन रहे हैं आई आएम बन रहे हैं अब आदुनिक टनल आदुनिक और चौडी सड़के शांदार रेल्स का सफर जम्मू कश्बीर की तकदीर बन रही है जम्मू हो या कश्बीर अब रिकॉर्ड संखा में परियतक और स्रधालू आने लगे हैं इस सपना यहां की अनेक पीडियों ने देखा है और मैं आपको गारंटी देता हूँ आपका सपना आपका सपना यह मोदी का संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए हर पल आपके नाम आपके सपनों को पूरा करने के लिए हर पल देश के नाम विक्सित भारत का सपना पूरा करने के लिए 24 by 7 24 by 7 for 2047 ये मोदी की कारंटी है दस सालों में हमने आतंगवादियों और प्रस्टाचारियों पर गेरा बहुती कसा है अब आने वाले पांच सालों में इस शेत्र को विकास की नई उचाई पर ले जाना है साथ्यों दस साल के अंदर अंदर जम्मो कश्वीर पूरी तरह से बदल चुका है सड़क बिजली पानी यात्रा प्रवाद वो तो है सबसे बड़ी बात है जम्मो कश्वीर का मन बढ़ला है निराशा मैं से आसा की और बड़े है जीवन पुरी तरह विश्वास से भरा हुआ है इतना विकास यह हुआ है चारो तरब विकास हो रहा है लोग कहेंगे मोदी जी अरे इतना कर लिया आप चिंता मत कीजिए हम आपके साथ है आपका साथ उस पे परती तो मेरा अपार विश्वास है मैं यहां नहां आता तो भी मुझे पता था कि जम्मो केश्वीर का मेरा नाता इतना गहरा है तो आप मेरे लिए मुझसे भी जादा करेंगे मैं तो आया हूँ मा वेश्दो देवी के चरणों में बैठे विए आप लोगों के भी दर्शन करने के लिए मा वेश्दो देवी की छत्र साय में जीने वाले भी मेरे लिए दर्शन के योग्य होते हैं और जब लाब लोग कहते हैं इतना कर लिया इतना हो गया इतना हो गया हम वो इतने से ज़्यादा क्या कर सकते हैं मेरे जम्मू कश्मिर के भाई बहन आपने पहले इतने बुरे दिन देखे हैं कि आपको ये सब बहुत लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है विकात जैसा लग रहा है लेकिन जो मोदी है न वो तो बहुत बड़ा सोचता है ये मोदी दूर का सोचता है और इसलिए अब तक जो हुआ है वो तो ट्रेलर है ट्रेलर मुझे तो नए जम्मू कश्मीर की नई और शानदार तस्वीर बनाने के लिए जुट जाना है वो समय दूर नहीं जब जम्मू कश्मीर में भी विदान सभा के चुनाव होंगे जम्मू कश्मीर को वापत राज्य का दर्जा मिलेगा आप अपने विधायक अपने मंत्रियों से अपने सपने साजा कर सकेंगे हर वर की समस्याओं का तेजी से समाधान होगा यहाँ जो सडकों और रेल का काम चल रहा है वो तेजी से पुरा होगा देश विदेश से बड़ी-बड़ी कंपनियां बड़ी-बड़ी फैक्टरियां और जादा संख्या में आएगी जम्मु कश्मीर टूरिजम के साथ ही स्पोर्ट और स्टार्ट अप के लिए जाना जाएगा इस संकल्प को लेकर मुझे जम्मु कश्मीर को आगे बढ़ाना है बाई और बेहनों ये परिवार चलीट परिवारबादी परिवार के लिए जीने मरने वाली पार्टियों विकास की भी विरोधी है और विरासत की भी विरोधी है आपने देखा होगा कि कॉंग्रेस राम मंदिर से कितनी नफुरत करती है कॉंग्रेस और उनकी पूरी इकोसिस्टिफ अगर कहीं मुझे राम मंदिर भी निकल गया तो चिलनाने लग जाती है रात दिन चिलनाती है तो तब से हो रहा था जब भाजपा का जन्म भी नहीं हुआ था राम मंदिर का संगत तो तब से हो रहा था जब यहां अंग्रेस सल्तनत भी नहीं आई थी राम मंदिर का संगत पांसो साल पुराना है जब कोई चुनाव का नामो निशान नहीं था जब विदेशी आकरांताओं ने हमारे मंदिर तोड़े तो भारत के लोगों ने अपने धर्मस्तालों को बचाने की लड़ाई लड़ी थी बर्षों तक लोगों ने अपनी ही आस्ता के लिए क्या क्या नहीं जेला कॉंग्रेस और उसके सहियों की दलों के नेता बड़े बड़े बंगलों में रहते थे लेकिन जब राम लला के टेंट पजलने की बात आती थी तो लोग मूँ फेर लेते थे अदालतों की धमकिया देते थे बारिश में है राम लला का टेंट तपकता रहता था और राम लला के भक्त टेंट बदलवाने के लिए अदालतों के चक्कर काड़ते रहते थे ये उन करोडों अर्बों लोगों की आस्ता पर आगाथ था जो राम को अपना आराज्य कहते हैं और हमने इनी लोगों से कहा कि एक दिन आएगा जब राम लला भग्यमंदिर में बिराजेंगे और तीन बाते कभी भूल नहीं सकते एक पांचो साल के अविरत संगर्ष के बाद ये हुआ है आप सहमत है पान्सो साल के अभिरत संगर्च के बाद हुआ है आप सहमत है दूसरा पूरी नयाई प्रक्रिया की कसोटी से कस करके नयाई के तराजु से तोल करके अदालत के निर्णए से यह काम हुआ है सहमत है तीसरा ये भव्यराम मंदिर सरकारी ख़जाने से नहीं देश के कोटी कोटी नागरी को ने पाई पाई दान दे कर बनाया है सेमत है जब उस मंदिर की प्राण पतिस्ता हुई तो पिछले सत्तर साल में कॉंग्रेस ने जो भी पाप किये थे जो भी रुकावटे डाली थी उनके साथियों ने जो भी रुकावटे डाली थी सबको माप करके राम मंदिर के जो ट्रस्टी है वो खुद कॉंग्रेस वालों के घर गए इंडी गटवंदन वालों के घर गए उनके पुराने पापों को माप कर दिया और उन्होंने कहा राम आपके भी है आप प्राण प्रतिश्टा में जुरूर पधारिये सम्मान के साथ बुलाया लेकिन उन्होंने इस निमंत्रन को भी ठुकरा दिया कोई बताएं वो कौन सा चुनावी कारणामा था जिसके दमाव में आपने राम मंदिर के प्राण प्रतिश्टा के निमंत्रन को ठुकरा दिया वो कौन सी चुनावी खेल था कि आपने प्राण प्रतिश्टा के पवित्र कार्य को ठुकरा दिया ये कौंग्रेस वाले इंडी गढमंदन वाले जो इसे चुनाव का मुद्दा कहते है उनके लिए चुनावी मुद्दा था देश के लिए ये स्रधा का मुद्दा था ये धैरिय की विजय का मुद्दा था ये आस्था और विश्वास का मुद्दा था ये पांच सो वर्थ की तपस्या का मुद्दा था मैं कॉंग्रेश से पूछना चाहता हूँ आपने अपनी सरकार के समय दिन राज जब इसका विरोध किया तब यह किस चुनाव का मुद्धे के तहता आप कर रहे थे लेकिन आप राम बक्तों के आस्था देखिये मंदिर बना तो यह लोग इंडी गडबंदन वालों के गर प्राण पतिश्चा का मंतर देने के लिए खूद गए जिस च्छन के लिए करोडो करोडो देशवासी ने इंतजार करे थे आप बुलाने पर उसकी तरब देखने नहीं गए पूरी दुनिया के राम बक्तों ने आपके इस अहंकार को देखा है आपकी चुनावी मंसा को देखा है यह चुनावी मंसा थी कि आपने प्राण प्रतिष्ठा का निमंतर ठुकरा दिया आपके लिए चुनाव का खेल है एक किस तरह की तुष्टिकर्ण की राजनीती थी भगवान राम को कालपनी कहकर कॉंग्रेस किस वोट मैंक को खुश करना चाहती थी साथियों कॉंग्रेस और इंडी कड़बंदन के लोगों को देश के जादा तर लोगों की भावनाओं की कोई परवा नहीं है इने लोगों की भावनाओं से खिलवार करने में मजाता है ये लोग सावन में एक सजाय अपता जो सजार कॉट में जिसको सजा की है जो जमानत पर है ऐसे एक मुजरिम के घर जाके सावन के महने में मटन बनाने का मौज ले रहे हैं इतना ही नहीं उसका विडियो बना करके देश के लोगों को चिड़ाने का काम करते हैं कानून किसी को भी कुछ भी खाने से नहीं रोकता है और नहीं मोदी रोकता है सभी को स्वतंत्रता है कि जब मन करें वेज खाए या नोन वेज खाए लेकिन इन लोगों की मनशा दूसरी होती है जब सब मुगल यहां आक्रमन करते थे न तो उनको सत्ता राजा को पराजित करने से संतोस नहीं होता था जब तक मंदिर तोड़ते नहीं थे जब तक सद्धास्थानों की कटल नहीं करते थे उनको संतोस नहीं होता था उनको उसी में मज़ा आता था वैसे ही सावन के महने में वीडियो दिखाकर वो मुगल के लोगों के जमाने की जो मान सिकता ना उसके द्वारा वो देश के लोगों चिडाना चाहते हैं और अपनी वोट बैंक पक्ती करना चाहते हैं नवरात्र के दिनों में अपना 99 खाना आप इस मन्सा से वीडियो दिखा दिखा करके लोगों की भावनाओं को चोट पहुचा करके किसको खुश करने का खेल कर रहे हो मैं जानता हूँ मैं जब आज ये बोल रहा हूँ उसके बाद ये लोग पूरा गोला बारूर लेकर गालियों की बोचार मुझ पर चलाएंगे मेरे पीछे पढ़ जाएंगे लेकिन जब बात बरदास्ते बहार हो जाती है तो लोग कंतर में मेरा दाईकलो बनता है मैं देश को सही चीजों का सही पहलू बताओ और वो मेरा करतब ये पूरा कर रहा हूँ ये लोग ऐसा जानबुर्थ कर इसलिए करते हैं ताकि इस देश की माननेताओं पर हमला हो ये इसलिए होता है ताई कि एक बड़ा वर्क इनके वीडियो कर देखकर चीडता रहे असाज होता रहे समझ्याई संदाज से हैं तुष्टी करन से आगे बढ़कर ये इनकी मुगलिया सोच है लेकिन ये लोग नहीं जानते जनता जब जबाब देती हैं तो बड़े बड़े शाही खांदार के युगराजों को बेठकल होना पड़ता है साथियों ये जो परिवार चलिट पार्टियां है ये जो प्रस्टाचारी है अब इनको फिर मोका नहीं देना है उदंपूर से डॉक्टर जितेंद्र सी और जम्मू से जुगल किशोर जी नया रेकॉर्ड बना कर संसत बेजना है जीत के बाद दुबारा जब उदंपूर आऊं तो स्वादिष्ट कलाडी का आनन्द जुर लूँगा मेरा एक काम करोगे माता वैष्णो देवी को वहाँ मैं जानी पा रहा हूँ यहाँ इतना निकट आ करके तो माता वैष्णो देवी की जमा मांगिए और मेरी तरब से मत्था टेकिए दूसरा एक काम करोगे एक और काम करोगे मेरा एक काम और करोगे जड़ा उदर से आवाज आएक काम करोगे इदर से आवाज आएक करोगे पीछे से आवाज आएक करोगे पक्ता करोगे देखिए आप गर-गर जाना है और गर-गर जाके कहना मोदी जी उदंपुर आये थे मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है रामराम कहा है जै माता दी कहा है कहोगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल